कि दोस्तों आज हम बात करेंगे नोटबूक मेकिंग बिजनस के बारे में दोस्तों चाहे हम स्कूल में हो कॉलेज में हो घर में हो ऑफिस में हो जॉब में हो या कहीं भी हो हमें नोटबूक का उपयोग लगता ही लगता है दोस्तों यह जो बिजनस है यह FMCG में आने वाला बिजनस है जो fastest moving consuming good होता है उसमें आने वाला यह बिजनस है क्योंकि इसमें आपको हमेशा इस चीज़ की ज़रवर पढ़ती ही पढ़ती है तो दोस्तों ऐसे में यह दोस्तों आज हम इसी बिजनस के मारा में बात करेंगे कि नोटबूक के लिए आपको कौन से मजीनरी में क्या बश्क्ता होगी तो किटने उसक्ता होगी किटना कॉस्टिंग लगेगा बश्मि कितना प्रॉपिट थोता है और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर जरूर सबसे पहले सब्सक्राइब कर लिजे क्योंकि हम इसी तरह के इनोवेटियो आइडिया लाते रहते हैं तो दोस्तों अगर बात करें इस बिजनस की तो नोड़बुक मेकिंग बिजनस के लिए आपको जो मिशिन वी रिक्वाइड होता है वो आप सिंगल फेस में भी चला सकते हो और थ्री फेस में भी ना आपको ज़्यादा बड़ा लोड चाहिए ना आपको ज़्यादा बड़ा कनेक्शन चाहिए आप ग्रेलू लाइट पे भी इसको शुरू कर सकते हो तो रही बात इसकी जगा की कितने जगा चाहिए आपको तो आप इसको 200 से 300 स्केर फिट के एरिया में भी सेट अप कर सकते हो थोड़ी सी जगा में भी मशीन लगाके ग्रेलो दियो की बिली यूज़ करके आप इसको असानी से अपना बेजनेस शुरू कर सकते हो तो दोस्तो हमारे पास जो मशीने आती हैं वो तकरीबन 2 लाग से लेके आपकी 14 लाग तक की आती है जैसे का आपका बजट हो जैसे का आपका इन्वेस्टमेंट हो आप उसे हिसाब से मशीने लगाकर अपना काम शुरू कर सकते हो तो जो machine हैं वो सारी आपको screen पे दिएगे numbers पे contact करके आप सारा पता कर सकते हैं तो चलिए देख लेते हैं कि ये machine कैसे work करती हैं क्या क्या model होते हैं और कैसे इनका सारा working procedure होता है तो दोस्तों अगर हम बात करें इसमें लगने वाले आपके raw material की तो इसमें आपके दोर चीजों का requirement होता है एक रहता है अंदर वाला ruled paper जिस पे हम copy पे लिखते हैं और एक बाहर वाला title paper होता है जो आप screen में printed देख सकते हो तो इन दोनों को हमने आपस में stitch करना होता है फिर folding होता है फिर squaring होता है और फिर cutting होता है जो हमारा अंदर वाला ruled paper है वो तकरीबन हमें market में 70-80 रुपे kg के बीच में मिल जाता है जो हम अच्छी quality जो जैसे की classmate का होता है वो लेना चाहे दो अगर इससे कम quality का भी चाहिए हो तो वो भी मिल जाएगा तो ये दो raw material हमें चाहिए होते है एक अंदर वाला paper और एक बाहर वाला title जो title paper है वो छोटी copy का आपको 1.5 से लेके 5.5 रुपे तक का पड़ेगा और बड़ी copy का आपको 3.5 से लेके 4.5 रुपे तक पड़ेगा ज notebook making machines के model number 3 के बारे में जिसमें हमारे पास 3 machine का setup आता है एक notebook stitching machine motorized जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हो copy एक साइड में रखके आगे देखेलना है और पैडल से थोड़ा सा प्रेस करना है और automatically ये pen लगाता जाएगा दूसरे number पे आती है notebook edge squaring machine जिसमें pen लगने के बाद copy को back square करने के लिए डाला जाता है और तीसवे number पे आती है paper cutting machine chammy automatic ये तीनों machine लगा कर आप अपना notebook का business कम investment में शुरू कर सकते हो जिसका अपका budget तकरीबन 6 लाग के आसपस आएगा तो चलो देख लो कैसे काम होता है हुआ हुआ है तो दोस्तो 3-in-1 मशीन के बाद इसमें हमारी आती है semi-automatic paper cutting machine इसमें आपने जो notebook उसमें त्यार होके निकली है उसको इसमें डालके cutting करना है जिसे आपका दो-दो copy का set single single copy में convert हो जाता है और आपके single single copy त्यार होके आपको मिल जाती है आप देख सकते हो कैसे कर दो जाता है झाल झाल तो दोस्तो इसके बाद कॉपी कटिंग होने के बाद काम आता है कॉपी को पैक करने का जिसके हम श्रिंक रैपिंग कहते हैं तो इसके लिए हम यूज करते हैं नोटबुक श्रिंक रैपिंग मशीन जिसमें हमने कॉपी को जैसे 4-5 कॉपी का सेट बनाना होता है उनको एक मश चड़ा के रखना है तो मशीने आटोमेटिकली उसको श्रिंग करके मलब हीटिंग देके उसको लैमिनेशन को साथ में चिपका देना होता है जिस वरसे कॉपी में कभी भी मॉइस्टर नहीं आता और आपका स्टोरेज करने के लिए नोटभू काफी इजी हो जाता है आप कही नहीं भी सेल करते हो मार्केट में तो कोई भी जो है लैमिनेशन के बिना पैकिंग हुआ माल नहीं लेता तो हर कोई कहता है कि मेरा स्टॉक में माल पड़ा रहा है और जिस वरसे मेरा कोभी माल खराब भी न हो तो इसका भी आप काफी बैनिफिट ले सकते हैं तो चलो दो बात कर लेते हैं इस बिजनेस में प्रॉफिट के बारे में दोस्तो अगर हम प्रॉफिट की बात करें तो जो हम मार्केट में कोई भी कौपी खरीते हैं जिसका अंदाजन माल लेते हैं कि मर्पी किसी भी कौपी का 20 रुपे है वो अगर आप मैनुफेक्चर करोगे तो उस के बाद अगर हम मानके चले किसका लाइसंस वगारा तो इसमें आपके लाइसंस के कोई जूरद नहीं रहती आपका मलब ग्रिल ओ द्योग में आता है ये सारा बिस душ तो लाइसंस आपका कोई इसमें लगता नहीं जादा से जादा आप GST नंबर ले सकते हो और अगर हम बात करें इसमें लोन लेने के बारे में तो लोन आप इसको लेने के लिए बैंक से बता कर सकते हो अपने नियर अबाउट जो आपको इसके लोन के बारे में गाइडेंस दे सकता है तो दोस्तो बहुत ही असान बिजनस ह आप कहीं भी शुरू कर सकते हो ना ज़्यादा इंवेस्टमेंट चाहिए और मलब बिल्कुल साफ सफाई वाला काम है आप कहीं भी शुरू करके इसको असानी से अपना स्टेट अप कर सकते हो और अच्छा मार्जन कमा सकते हो मार्केटिंग के लिए आप अपने लोकल एरिया में होल सेलर के साथ कंटेक्ट कर सकते हो अपने अधर जितने भी स्कूल्स हैं उनके साथ टाय अप करके उनको बेज सकते हो तो जिससे आपको कभी भी मलब सेलिंग में दिक्कत नहीं आती तो चलो इतना है था आज की वीडियो में मिलते हैं फिर अगली वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद